हेलो गाइस, आज मैं आरसीएम की नूडल्स बनाने जा रही हूँ, आटा नूडल्स। इसमें पांच अनाजों से बनी हुई है, मटर आटा, सोयाबीन आटा, गेहूं का आटा और ओट्स के आटा से बनी हुई है। ये मसाले इसके ऊपर, और इसमें अजीनोमोटो भी नहीं है। और ऊपर से मैं ये सारा मैंने गाजर, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, इसमें ऑयल की ज़रूरत नहीं है। और एक पैकेट नूडल्स में थर्टीन पॉइंट सिक्स ग्राम प्रोटीन भी है। आ गई है मैगी में। और ये पांच आटों के साथ साथ बच्चों को प्रोटीन भी भरपूर मात्रा में मिलेगा। और जैसे कि आप लोग सब बाहर की मैगी खाते हो तो बच्चों को पेट में दर्द होती है, आंतों में दर्द होती है, वो मैदा का होती है, पता नहीं किस चीज़ की होती है। बट हमारे आरसीएम में चार अनाजों के भरपूर मात्रा में प्रोटीन मिलेगा। और इसमें अजीनोमोटो भी ऐड नहीं किया हुआ, अजीनोमोटो भी नुकसान करता है। तो मैं इसे इसी टाइम बंद करूँगी। और मुझे मैगी थोड़ी सी सूप वाले पसंद है, इसमें प्याज, गाजर, टमाटर के सूप भी हो गए साथ में, और मैगी भी बन गई है मैगी। ऊपर से मैंने थोड़ी सी धनिया और पुदीना ऐड किया है, इससे और टेस्टी बनेगी। वाह, वो बहुत टेस्टी बनी हुई है, धनिया और पुदीना के फ्लेवर्स आ रही है, बहुत बढ़िया।